जय सतोम सीधा में। नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sidh Nuskhe में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा उपाय बताऊंगा जिसका प्रयोग करके आप जो है मलेरिया और आपको तीसरे और चौथे दिन बुखार आता है तो उस कंडीशन में, उस स्थिति में ये उपाय बहुत ही कारगर होगा। और सबसे बड़ी बात, इस उपाय का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। और जैसे जो मलेरिया बुखार में कुनैन की दवा जो है गर्मी और खुश्की करती है, तो इस मेडिसिन से, इस उपाय से जो है आपको ना ही गर्मी होगी और ना ही खुश्की बनेगी। या फिर आप किसी ऐसी कंडीशन में या ऐसी जगह में फंस जाते हो जहाँ पे आपको डॉक्टर अवेलेबल नहीं होता है, तो उस कंडीशन में जो है ये उपाय आपकी बहुत ही मदद करेगा। दोस्तों, आप जो है इस वीडियो को पूरी देखना, लास्ट तक देखना। अगर आप इस वीडियो को स्किप करते हो तो आपको इस उपाय का कोई फ़ायदा मिलने वाला नहीं है, क्योंकि आपसे कुछ ना कुछ छूट जाएगा और फिर ये उपाय आपको फ़ायदा करने की बजाय हो सकता है आपको कुछ नुकसान कर दे। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम अपने चैनल पर स्वास्थ्य से रिलेटेड नई नई वीडियो अपलोड करते रहते हैं। दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको किसी भी पंसारी की दुकान पर जा कर के वहाँ से 10 ग्राम की मात्रा में फूली हुई फिटकरी का चूर्ण ले लेना है और उसमें जो है 40 ग्राम की मात्रा में शुद्ध देसी धागे वाली मिश्री ले लेनी है, उसका चूर्ण बना लेना है। और इन दोनों चीज़ों को 10 ग्राम फूली हुई फिटकरी का चूर्ण और 40 ग्राम जो है मिश्री का चूर्ण इसमें आपस में मिक्स कर देना है। अब आपको जो है किस प्रकार से ये सेवन करना है, आप जो है इस चूर्ण की 2 ग्राम की मात्रा में आधा ग्लास आधा ग्लास जो है गुनगुने पानी से दो दो घंटे के अंतराल पे इस दवा का सेवन करें। हो सके तो इस दवा को जो है आप बुखार आने से पहले सेवन करें। आपको जो है तीन खुराक में ही मलेरिया और तीसरे और चौथे दिन में आने वाले बुखार से छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन किसी कारणवश से अगर बुखार फिर भी आपको दोबारा आता है तो आप इसकी दो से तीन खुराकें और लें। दोस्तों, इस उपाय का जो है गर्भवती फीमेल्स महिलाएं बिल्कुल सेवन ना करें, क्योंकि हो सकता है कि उन दिनों में उनको कुछ परेशानी का सामना करना पड़ सके। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की वीडियो आपको, आज का उपाय आपको पसंद आया है। अगर आज का वीडियो, आज का उपाय आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि दोस्तों ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति के पास पहुंच जाए और उसका कुछ बेनिफिट हो सके। और मैं आपसे विदा लेता हूं और आपसे मिलूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसा ही उपाय लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद। Thanks for watching this video.